दोस्तों, ये हमारा UP triple S C PET 2022 का टेस्ट सीरीज नंबर 26 है, जिसमें हम लोग भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज़ को टेस्ट सीरीज के जरिए सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों, समय बहुत कम रह गया, इसलिए अब आप ज़्यादा से ज़्यादा समय टेस्ट सीरीज़ पर दीजिए, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ से ही आपको क्वेश्चन की प्रकृति, क्वेश्चंस के लेवल और क्वेश्चंस को हल करने के तरीके का अच्छे से ज्ञान होता है, जिसका दोस्तों पूरा का पूरा प्रभाव आपका एग्ज़ाम हॉल में पड़ता है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन क्वेश्चन को हल करना आरंभ करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? दोस्तों, यहाँ मैं बताने हैं सुमेलित नहीं है, इसलिए दोस्तों मैं बार बार आपसे बात करता हूँ कि आप क्वेश्चंस को पूरा पढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि लास्ट में जो शब्द दिया जाता है कि आपको सत्य बताने या असत्य बताने हैं, वो बिल्कुल हाईलाइटेड नहीं किया जाता और हम क्वेश्चंस पूरा नहीं पढ़ते, अपने आंसर कर देते हैं, जो कि हमारा गलत हो जाता है। तो लास्ट क्वेश्चन दोस्तों पूरा पढ़ने की कोशिश कीजिए। चलिए इसका आंसर हम लोग लगाते हैं। ए नंबर है चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह के सामने महात्मा गांधी दिया गया है। बी नंबर है बारदोली सत्याग्रह, इसके सामने वल्लभ भाई पटेल दिया गया है। सी नंबर है किसान सत्याग्रह, जिसके सामने स्वामी सहजानंद दिया गया है। और डी नंबर है व्यक्तिगत सत्याग्रह, जिसके सामने विनोबा भावे दिया गया है। हमें बताना दोस्तों इनमें से कौन सा विकल्प हमारा गलत है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक को लगाते हैं। चंपारण सत्याग्रह ये नंबर है महात्मा गांधी, बिल्कुल सही दोस्तों। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद पहला असहयोग या सत्याग्रह दो, दो दोस्तों महात्मा गांधी का था, वो चंपारण का था, यानी विकल्प नंबर ये हमारा सही है। बी बारदोली सत्याग्रह वल्लभ भाई पटेल, ये भी बिल्कुल सही दोस्तों। बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था और यहीं पर दोस्तों इनको सरदार की उपाधि मिली थी, जो वहाँ की महिलाओं ने इन्हें दिया था। सी नंबर किसान सत्याग्रह है दोस्तों, जो स्वामी सहजानंद दिया गया, ये हमारा गलत है, क्योंकि किसान सत्याग्रह भी दोस्तों महात्मा गांधी जी का ही है। नेक्स्ट देखेंगे डी नंबर दोस्तों, व्यक्तिगत सत्याग्रह, ये विनोबा भावे का है, बिल्कुल सही है। इसका मतलब दोस्तों हमारा ये भी सही है, बी भी सही है और डी भी सही है। हमें गलत बताने थे दोस्तों, तो गलत हमारा विकल्प नंबर सी हो रहा है, तो हमारा आंसर बनेगा दोस्तों यहाँ पे विकल्प नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। उन्नीस सौ तिरालीस में, उन्नीस सौ तिरालीस में ये मैं है दोस्तों, मैं लिख गया, मिस प्रिंटिंग है। अस्थायी भारत सरकार की स्थापना किसने और कहाँ की? उन्नीस सौ तिरालीस में अस्थायी, ये बात आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये शब्द अस्थायी भारत सरकार की स्थापना किसने और कहाँ की? तो हमारा आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे, आप लोग भी मिलाने की कोशिश कीजिए, सुभाष चंद्र बोस ने की थी सिंगापुर में। उन्नीस सौ तिरालीस में अस्थायी सरकार की स्थापना की थी सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन।
क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के किस नेता ने गोलमेज सम्मेलन की सभी बैठकों में हिस्सा लिया था? हम लोग जानते हैं दोस्तों गोलमेज सम्मेलन तीन हुए थे लंदन में 1930, 31 व 32 में। तो इसमें बताना दोस्तों वह कौन से भारतीय नेता थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लिया था? तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प सी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में हिस्सा लिया था। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार को। चार नंबर क्वेश्चन हमारा है, असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी ने 1920 ईस्वी में प्रारंभ किया। सबसे पहले जान लीजिए दोस्तों, असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया होता है 1920 में। यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन बनना है जो कि विकल्प में दिए जा सकते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी ने 1920 ईस्वी में प्रारंभ किया, किंतु इसे वापस ले लिया जब यह चरम सीमा पर था। जब यह चरम सीमा पर था, क्यों, ये हमें बताना दोस्तों, क्यों वापस ले लिया था महात्मा गांधी ने 1920 ईस्वी में असहयोग आंदोलन को। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे कौन सा, विकल्प नंबर सी, चौरी चौरा की घटना घटित होने के कारण। क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं महात्मा गांधी अहिंसा के पुजारी थे, वो हिंसा का समर्थन नहीं करते थे। चौरी चौरा कांड में हिंसा होने के कारण इन्होंने असहयोग आंदोलन को 1920 ईस्वी में वापस ले लिया था। नेक्स्ट देखेंगे five number question. Five number question हमारा है दोस्तों, भारत में साइमन कमीशन के आगमन के विरोध का नेतृत्व किसने किया? साइमन कमीशन जब भारत आया था दोस्तों तो उसका विरोध किया गया था, जो कि लाहौर में हुआ था। इसका कारण था दोस्तों कि साइमन कमीशन के सभी सदस्य अंग्रेज थे। अब यहाँ पूछा जा रहा है दोस्तों कि विरोध का नेतृत्व किसने किया था, तो क्या था दोस्तों, लाला लाजपत राय ने, यानी विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, अनुशीलन समिति की स्थापना पूछी जा रही है दोस्तों, जो हमारा थंबनेल का भी क्वेश्चन है। अनुशीलन समिति की स्थापना किसने की थी, तो हमारा आंसर होगा दोस्तों वीरेंद्र कुमार घोष ने। अनुशीलन समिति की स्थापना की थी वीरेंद्र कुमार घोष ने। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, अभिनव भारती नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना किसने की? दोस्तों ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर सेवन में, अभिनव भारती नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना किसने की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी का फेवरेट क्वेश्चन है। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर बी, बी डी सावरकर ने। अभिनव भारती नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना की थी बी डी सावरकर ने। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्वेश्चन दोस्तों हमारे सामने है। क्वेश्चन है दोस्तों, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसने की? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, तत्वबोधिनी सभा बार बार पूछा गया, वनडे परीक्षा का क्वेश्चन है दोस्तों। तो हमारा आंसर होगा यहाँ पे देवेंद्र नाथ टैगोर। देवेंद्र नाथ टैगोर ने अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन को।
नाइन नंबर क्वेश्चन दोस्तों, अखिल भारतीय किसान सभा। दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है हमारा थंबनेल का, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कहाँ हुई थी? तो इसका आंसर आएगा दोस्तों लखनऊ में। यूपी स्पेशल का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों। यूपी स्पेशल के आप ऐसे नहीं दोस्तों केवल यूपी से भौगोलिक चीज़ें पूछी जाती हैं, यूपी स्पेशल से जुड़े हर चीज़ों की क्वेश्चन पूछी जाती हैं। इस दृष्टि से दोस्तों ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना है। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कहाँ हुई थी? लखनऊ में हुई थी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस, 1930 में क्वेश्चन है दोस्तों, 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन किस मुद्दे पर शुरू किया गया था? 1930 ईस्वी में दोस्तों, अभी हम लोगों ने एक अगस्त 1920 असहयोग आंदोलन पढ़े हैं। अब यहाँ पे देखेंगे 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन किस मुद्दे पर शुरू किया गया था। दोस्तों ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। चलिए क्वेश्चन का आंसर करते हैं। क्वेश्चन था दोस्तों सब 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन किस मुद्दे पर शुरू किया गया था? तो हमारा आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर सी, ब्रिटिश सरकार द्वारा अपनाया गया नमक एकाधिकार। ब्रिटिश सरकार द्वारा अपनाया गया नमक एकाधिकार के कानून को तोड़ने के लिए 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था, जो इसका मुद्दा था। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल बात करेंगे दोस्तों। सविनय अवज्ञा आंदोलन 12 मार्च 1930 को गांधी जी के प्रसिद्ध दांडी मार्च के साथ अहमदाबाद से प्रारंभ हुआ। गांधी जी 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचे और मुट्ठी भर नमक से ब्रिटिश सरकार द्वारा अपनाए गए नमक एकाधिकार को तोड़ दिया। यह इस बात का प्रतीक था कि भारतीय जनता अब ब्रिटिश कानूनों और ब्रिटिश शासन के अंतर्गत जीने के लिए तैयार नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे इलेवन नंबर क्वेश्चन। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों हम लोग, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पूरा क्वेश्चन हमारे सामने है। क्वेश्चन दोस्तों क्रमानुसार व्यवस्थित करना है यहाँ पे हमें। ये नंबर एक नंबर दिया गया साइमन कमीशन का भारत आगमन, बी दो नंबर है असहयोग आंदोलन, तीन नंबर है पूना पैक्ट और चार नंबर है दोस्तों गांधी इरविन समझौता। नीचे हमारा कोड दिया गया है। इसको दोस्तों क्रमानुसार हमें व्यवस्थित करना है कि इसमें से पहली घटना कौन सी है, दूसरी कौन सी है, तीसरी कौन सी है। क्रम रूप से दोस्तों इनको हमें व्यवस्थित करना है। ये व्यवस्थित हम लोग ऐसे कर सकते हैं दोस्तों, अगर ये कब शुरू हुआ था हम इसका ईस्वी या सन जान सके तभी हम इनको दोस्तों सुमेलित कर सकते हैं। तो चलिए लगाने का प्रयास करते हैं दोस्तों। सबसे पहला साइमन कमीशन का भारत आगमन। तो साइमन कमीशन भारत कब आया था दोस्तों? तीन फरवरी 1928 को, यानी हम यहाँ लिख देंगे 1928। 1928 को साइमन कमीशन का भारत आगमन हुआ था।
दो नंबर है दोस्तों असहयोग आंदोलन। तो असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? एक अगस्त 1920। तो असहयोग आंदोलन पे लिख देंगे हम लोग 1920। ये हो गया हमारा दो दोस्तों। तीसरा है हमारा पूना पैक्ट। पूना पैक्ट कब हुआ था? 1932 में। पूना पैक्ट हुआ था 1932 में। और नेक्स्ट है दोस्तों गांधी इरविन समझौता, ये हुआ था 1931 में। कब हुआ था? 1931 में। तो अब दोस्तों हमारे ईस्वी सन बन चुके हैं, अब हम लोग इनको क्रम से व्यवस्थित कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या आ रहा है? 1920 आ रहा है, 1920, फिर 28, फिर 1931, फिर 32। यानी 1920 पहले क्या हो रहा है? असहयोग आंदोलन। तो सबसे पहले हमारा असहयोग आंदोलन होगा दो नंबर। अब दो नंबर हम लोग विकल्प में देखेंगे, एनालाइज करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन जल्दी और दोस्तों सही हो जाते हैं हमें कम चीज़ें याद होने के बाद। तो सबसे पहले हमारा दो आ रहा है, तो दो किस में है? ये में भी है, डी में भी है, यानी बी और सी तो हमारा गलत हो गया। अब दो के बाद दोस्तों 1920 के बाद दूसरा आएगा 1928। 1928 पे साइमन कमीशन का भारत आगमन, यानी दो के बाद एक आएगा, दो के बाद एक अभी ये में भी चल रहा है और डी में भी चल रहा है। तीन नंबर पे है पूना पैक्ट। पूना पैक्ट कब हुआ था दोस्तों? तो 1932 में हुआ था। गांधी इरविन समझौता तीन पे आएगा 1931। तो 1931 यानी हमारा बनेगा दो एक के बाद चार, दो एक के बाद चार देखेंगे विकल्प नंबर डी में आ रहा है दोस्तों, दो एक चार और लास्ट में दोस्तों पड़ेगा हमारा 1932 पूना पैक्ट गा, जो गांधी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। पूना पैक्ट किसके बीच में? गांधी और अंबेडकर के बीच में। कब हुआ था? पाँच मार्च बीस सितंबर 1932 को। तो दोस्तों सबसे पहले आएगा बीस यानी असहयोग आंदोलन दो, दो के बाद आएगा दोस्तों एक, एक के बाद आएगा चार और चार के बाद लास्ट में आएगा पूना पैक्ट यानी तीन। दो एक चार तीन हमारा विकल्प नंबर बी में डी में आ रहा है। हमारा आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन। इस तरह से दोस्तों कूट के क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं। क्वेश्चन दोस्तों ट्वेल्व नंबर हमारा है, राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया? दो क्वेश्चन एक साथ है दोस्तों। राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया? ग्यारह नंबर क्वेश्चन, बारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों। तो हमारा आंसर होगा यहाँ पे 27 दिसंबर 1911 को कोलकाता में। 27 दिसंबर 1911 को कोलकाता में राष्ट्रगान सर्वप्रथम गाया गया था। जनगण मन भारत का राष्ट्रीय गान है दोस्तों, आप लोग जानते हैं, जिसकी रचना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। इसे प्रथम बार कांग्रेस के 27 दिसंबर 1911 में आयोजित कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? बिशन नारायण दत्त थे, बिशन नारायण दत्त। नेक्स्ट देखेंगे question number thirteen. Thirteen number question है दोस्तों, कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ? कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ? तो हमारा आंसर आएगा दोस्तों सूरत अधिवेशन 1907, यानी विकल्प नंबर सी। कांग्रेस के सूरत अधिवेशन 1907 में कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? बार बार पूछा गया क्वेश्चन दोस्तों, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन, तो इसकी अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने, यानी विकल्प नंबर बी हमारा आंसर होगा। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, रा-, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में 1916 का लखनऊ समझौता विशिष्ट है, क्योंकि दोस्तों ये यूपी स्पेशल से भी आपका बनना है, इसलिए दोस्तों टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन डाला गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में 1916 का लखनऊ समझौता विशिष्ट है क्योंकि ये नंबर है दोस्तों, इसने हिंदू और मुसलमानों के लिए पृथक चुनाव पद्धति की समाप्ति की, बिल्कुल गलत। बी नंबर है दोस्तों, इसमें भारत की प्रथम विश्व युद्ध में गैर हिस्सेदारी का निर्णय किया, बिल्कुल गलत दोस्तों। सी नंबर, कांग्रेसियों के दोनों समूहों के बीच मतभेद सुलझाए गए। जी हाँ दोस्तों, यही आपका आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं, तुरंत कट जाएगा क्योंकि इससे आंसर मिल चुका है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में 1916 का लखनऊ समझौता विशिष्ट है क्योंकि इसमें कांग्रेसियों के दोनों समूहों के बीच मतभेद सुलझाए गए। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में वर्ष 1916 का लखनऊ समझौता इसलिए विशिष्ट है दोस्तों क्योंकि इसके द्वारा हम लोग इसको रिवीजन करेंगे एक बार पढ़ के। कांग्रेसी, कांग्रेसियों के दोनों समूहों, अतिवादियों एवं उदारवादियों, मतलब यानी दोस्तों गरम दल व नरम दल के मध्य मतभेद सुलझाए गए थे। साथ ही मुस्लिम लीग के साथ इसमें कांग्रेस का समझौता भी हुआ था, जिसमें कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की मांग को मान लिया था। इसलिए दोस्तों 1916 का लखनऊ का अधिवेशन विशिष्ट माना जाता है। तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने महत्वपूर्ण एमसीक्यूज भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के टॉपिक को यहाँ पे दोस्तों सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किया होगा और देखे होंगे कि आपके कितने क्वेश्चन यहाँ से सही हो रहे हैं। क्वेश्चन कम सही होने पर दोस्तों आप तुरंत टेस्ट सीरीज़ का रिवीजन करें, क्योंकि आपके पेट के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण सीरीज़ है दोस्तों। तो दोस्तों आपका अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर व लाइक करें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज़ के साथ। Thanks for watching.